हेलो फ्रेंड्स, आपका वेलकम है आपके अपने YouTube channel brilliant Shiksha by Anita Chandra में। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग बात करेंगे क्लास टेंथ के math chapter fourth quadratic equation द्विघात समीकरण के EXERCISE 4.1 की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं EXERCISE। EXERCISE में हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, check whether the following are quadratic equation. So Hindi में है, जांच कीजिए कौन-कौन से द्विघात समीकरण है। सो आपको चेक करना है कि द्विघात समीकरण कौन-कौन से हैं। तो द्विघात समीकरण के लिए आपको याद रखना है कि कोई भी इक्वेशन द्विघात समीकरण होगी, मींस क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी, अगर उसकी फॉर्म रहेगी a x square plus b x plus c, that means क्या है, इसका मतलब एक बार समझ लेते हैं। इसका मतलब कि आपकी जो रकम है एक्स स्क्वायर, पहली जो फर्स्ट टर्म है वो कोई भी नंबर हो सकता है और नहीं भी हो सकता, नहीं भी होने का मतलब वहाँ पर वन भी हो सकता है। सो एक्स स्क्वायर वहाँ पर होना चाहिए, plus second term b x होना चाहिए, मीन्स एक्स के आगे कोई नंबर होना चाहिए, और आखिरी की जो, जो रकम है वो कांस्टेंट होनी चाहिए, मीन्स विदाउट एक्स होना चाहिए। सो आपको याद रखना है, पहले किसी भी जो आपके पास वेरिएबल्स हैं, वेरिएबल का स्क्वायर होगा, फिर उसी वेरिएबल का हम आपके पास लीनियर इक्वेशन में होगा और फिर आखिरी में कांस्टेंट होगा। ये आपने ध्यान रखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है एक्स प्लस वन का whole square equals to two x plus three. तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, एक्स प्लस वन का whole square plus two bracket में एक्स प्लस थ्री। तो सबसे पहले मुझे देखना है यहाँ पर एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर का एक फॉर्मूला बन रहा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, और इस ब्रैकेट को भी हम खोलेंगे। ब्रैकेट को खोलना है तो दो को एक्स से और दो को तीन से, मीन्स ब्रैकेट के बाद जो भी नंबर है आपको सबसे मल्टीप्लाई करना है। तो चलिए पहले सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, स्क्वायर खोलते हैं। तो स्क्वायर कैसे खोलेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two a b. So a जो है वहाँ पर एक्स है और बी आपके पास वन है, तो ए का स्क्वायर मीन्स एक्स का स्क्वायर प्लस बी का square plus two a b, मैंने फॉर्मूला लगा दिया। बराबर में खोलेंगे ब्रैकेट को टू एक्स से करेंगे टू एक्स और टू को थ्री से करेंगे टू थ्री द सिक्स। तो अब चलिए ब्रैकेट को खोल लिया हम लोगों ने, आगे देखते हैं फॉर्मूला क्या बनता है। सो, यहाँ पर x का स्क्वायर किया तो एक्स स्क्वायर आ गया, वन का स्क्वायर किया वन किया और इसको two x into one two x हो गया। दोनों साइड से two x two x cancel हो गया। अब ये ध्यान रखना है, आप दोनों साइड से रकम को तभी कैंसिल कर सकते हो अगर उन दोनों टर्म्स का जो साइन है दोनों बराबर इक्वल्स टू के राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड दोनों में साइन सेम है। अगर साइन डिफरेंट है तो आप इक्वल्स टू के इधर नहीं काटेंगे, फिर उसको एक तरफ लाके काट सकते हैं। तो चलिए टू एक्स यहाँ से कैंसिल हो गया। अब मेरे पास बचा क्या, एक्स स्क्वायर प्लस वन और इस माइनस को सिक्स को इधर लेके आएंगे, प्लस का सिक्स। तो आपके पास इक्वेशन बन गई है। अब जो सोल्यूशन आ गया वो है एक्स स्क्वायर प्लस सेवन। अब क्वेश्चन ये है, क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है या नहीं है? Yes, it is a quadratic equation. क्यों, वाई? क्योंकि हमारे पास एक्स स्क्वायर तो है। अब आप कहेंगे कि मैंने तो आपको कहा था कि उसी इक्वेशन को लिखना है जब एक्स स्क्वायर हो, फिर एक्स हो और फिर विदाउट एक्स हो, और यहाँ पर तो आपके पास एक्स स्क्वायर तो है, बट आपके पास एक्स नहीं है। तो जो रकम आपके पास नहीं है वहाँ पे आप लोग ज़ीरो लगा सकते हो। तो दैट मीन्स एक्स स्क्वायर होना बहुत कम ज़रूरी है, उसके बाद वाली कोई रकम नहीं है, वहाँ पे आप ज़ीरो पुट कर सकते हो। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, आपके पास एक द्विघात समीकरण हो गया। चलिए सेकंड पार्ट देखते हैं इसका। सेकंड पार्ट है x square minus two x equals to minus two bracket three minus x. तो ये आपके पास सेकंड क्वेश्चन है। यहाँ पर कोई फॉर्मूला तो नहीं है, लेकिन ब्रैकेट हमारे पास है तो हम ब्रैकेट को पहले खोल लेते हैं। So x square minus two x को मैंने ऐसे लिख दिया, माइनस टू को थ्री से करेंगे माइनस सिक्स हो गया, माइनस टू को माइनस एक्स से करेंगे माइनस माइनस प्लस प्लस का टू एक्स हो गया। अब देखना है यहाँ पर दोनों साइड में टू एक्स टू एक्स है, लेकिन इक्वल्स टू के यहाँ पर जब अगर आपने कैंसिल करना है तो दोनों का साइन सेम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर साइन क्या है डिफरेंट, इसलिए कटेगा नहीं। हम लोग इस टर्म को इधर लेके आते हैं, सारी टर्म को इधर लेके आते हैं। तो चलिए इस इधर लाके एक्स स्क्वायर हमारे पास पहले हो गया, माइनस टू एक्स था, ये प्लस का टू एक्स इधर आके माइनस टू एक्स हो गया, माइनस का सिक्स इधर आके प्लस का सिक्स हो गया। तो अब सॉल्व करते हैं, सॉल्व करने के लिए देखते हैं minus two x minus two x same sign है, सो ऐड हो जाएँगे टू प्लस टू फोर और फोर एक्स हो गया। सो आपके पास आंसर आ गया x square minus four x plus six. अब ये हमें चेक करना है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है कि नहीं है, तो एक्स स्क्वायर है फिर एक्स है फिर कांस्टेंट है, तो इसका मतलब क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है x minus two into x plus one, ये एक ब्रैकेट इक्वल्स टू में x minus one into x plus three, ये दूसरी ब्रैकेट। सो आपको करना क्या है, यहाँ दोनों साइड आपको ब्रैकेट ही सॉल्व करनी है। तो चलिए ब्रैकेट सॉल्व करते हैं हम लोग। तो ब्रैकेट सॉल्व करने के लिए क्या करना है, ये जो एक्स स्क्वायर है इस एक्स को एक्स प्लस वन से एक बार मल्टीप्लाई, माइनस टू को एक्स प्लस वन से एक बार मल्टीप्लाई, इधर एक्स को एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई, माइनस वन को एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई। तो मैंने क्या किया, मैंने यही किया, यहाँ पर ब्रैकेट को एक स्टेप और बढ़ा दिया। पहले लिख लेते हैं एक्स को एक्स प्लस वन के साथ, माइनस टू को एक्स प्लस वन के साथ, इधर एक्स को एक्स प्लस थ्री के साथ और माइनस वन को एक्स प्लस थ्री के साथ। अब नेक्स्ट स्टेप में ब्रैकेट खोल लेते हैं हम लोग। चलिए देखते हैं, एक्स को एक्स से करेंगे एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स को वन से करेंगे एक्स हो गया, ये ब्रैकेट सॉल्व हो गई। इस अगली ब्रैकेट पे माइनस टू को एक्स से करेंगे माइनस टू एक्स हो गया, माइनस टू को वन से करेंगे माइनस टू हो गया, तो ये नेक्स्ट ब्रैकेट भी सॉल्व हो गई। अब राइट हैंड साइड आते हैं, एक्स को एक्स से करेंगे एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स को थ्री से करेंगे थ्री एक्स हो गया, तो फर्स्ट ब्रैकेट सॉल्व होगी हमारी। नेक्स्ट देखते हैं, माइनस वन को एक्स से करेंगे माइनस एक्स हो गया, माइनस वन को थ्री से करेंगे माइनस थ्री हो गया, तो ये आपने सेकंड ब्रैकेट भी सॉल्व कर ली। अब ब्रैकेट सारी सॉल्व हो गई है, अब हमने सॉल्व करना है दूसरी रकम को। तो सबसे पहले देखते हैं दोनों side x square x square है, सॉल्व हो गया। इधर एक्स और माइनस टू एक्स, सो एक प्लस एक माइनस है, माइनस कर देते हैं, दो में से एक गया एक और निशान बड़ी रकम का माइनस एक्स माइनस टू रह गया। इधर से थ्री एक्स और एक्स, एक प्लस एक माइनस है, यहाँ भी माइनस हो गया, टू एक्स माइनस थ्री हो गया। सो दोनों साइड से एक्स एक्स कैंसिल हो गया ऑलरेडी। तो अब मेरे पास क्या बचा एक्स को काटने के बाद, इधर बचा है माइनस एक्स और इस प्लस टू एक्स को इधर लेके आए माइनस टू एक्स हो गया। माइनस का टू ऑलरेडी यहाँ पर था, इस प्लस माइनस थ्री को लेके आएँगे प्लस थ्री हो गया। तो अब मेरे पास हो गया माइनस एक्स और टू एक्स सॉल्व करके माइनस थ्री एक्स और यहाँ पर टू और वन को सॉल्व कर, टू और थ्री को सॉल्व करके वन आ गया। अब यहाँ पर x की स्क्वायर तो है नहीं, तो अगर नहीं है तो इसका मतलब ये द्विघात समीकरण नहीं है। चलिए नेक्स्ट इक्वेशन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है x minus three into two x plus one bracket में x bracket में x plus five. So simple जैसे पहले इक्वेशन, पहले क्वेश्चन में हमने ब्रैकेट सॉल्व की थी, यहाँ पे भी ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। सो, पहले x के साथ टू एक्स प्लस वन को लिख देंगे, माइनस थ्री के साथ टू एक्स प्लस वन को लिख देंगे। इधर x को x से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर हो गया, x को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव एक्स हो गया। अब खोलते हैं इस ब्रैकेट को, x को टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स स्क्वायर हो गया, और x को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे x हो गया। माइनस थ्री को टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू थ्री द सिक्स हो गया, माइनस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री हो गया। इधर हमारे पास x square plus five x already था। सो, पहले सॉल्व करते हैं इधर टू एक्स स्क्वायर ऐसे ही हमने नीचे उतार दिया, सिक्स एक्स और एक्स को सॉल्व किया तो हमारे पास क्या हो गया, माइनस का फाइव एक्स हो गया और माइनस का थ्री मेरे पास था। इधर से एक्स स्क्वायर को इधर लेके आएंगे माइनस का थ्री एक्स हो गया, प्लस फाइव इधर लेके आएंगे माइनस फाइव हो गया। सो, अब हमारे पास इसको सॉल्व करते हैं, ये हो गया मेरे पास टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर गया तो x square minus five minus five minus ten x हो गया और माइनस थ्री। अब मेरे पास इसमें स्क्वायर है, फिर एक्स है और फिर कांस्टेंट है, तो इसका मतलब ये क्या है, एक द्विघात समीकरण है। चलिए नेक्स्ट है fifth part, two x minus one into x minus three equals to x plus five into x minus one. तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले टू एक्स को एक्स माइनस थ्री से मल्टीप्लाई और माइनस वन को एक्स माइनस थ्री से multiply. Second right hand side x को एक्स माइनस वन से मल्टीप्लाई प्लस फाइव को एक्स माइनस वन से मल्टीप्लाई, तो ये हमने यहाँ पर लिख दिया है। चलिए इसके आगे नेक्स्ट चलते हैं, ब्रैकेट खोलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास आएगा टू एक्स को जब एक्स से करेंगे two x square, two x को थ्री से करेंगे माइनस का सिक्स एक्स, उसके बाद माइनस वन को एक्स से करेंगे माइनस एक्स हो गया और माइनस वन को माइनस थ्री से करेंगे प्लस का थ्री हो गया। इधर एक्स को एक्स से करेंगे एक्स स्क्वायर, एक्स को वन से करेंगे माइनस एक्स, प्लस फाइव को एक्स से करेंगे फाइव एक्स और फाइव को माइनस वन से करेंगे माइनस फाइव। सो दोनों की राइट हैंड साइड पहले दोनों के एक्स एक्स सॉल्व करते हैं। यहाँ का two x square six x and minus x minus का सेवन एक्स आ गया प्लस थ्री, इधर एक्स स्क्वायर ऐसे ही है और इधर फाइव एंड वन को सॉल्व किया तो प्लस का फोर एक्स आ गया माइनस फाइव। सो अब करना क्या है, हमें दोनों रकम के एक साइड ले आते हैं सारी रकम, तो टू एक्स स्क्वायर ये प्लस का एक्स स्क्वायर इधर आके माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस का सेवन एक्स मेरे पास था, प्लस का फोर इधर आके माइनस फोर हो गया, प्लस थ्री ये माइनस फाइव इधर आके प्लस फाइव हो गया। तो जब सॉल्व करेंगे टू एक्स स्क्वायर में से हम लोग एक्स स्क्वायर को माइनस करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो गया, सेवन एंड फोर दोनों का निशान माइनस है तो सात और चार ग्यारह, तो माइनस का ग्यारह एक्स हो गया।
इधर पाँच और तीन कितना हो गया? आठ तो प्लस आठ इक्वल्स टू ज़ीरो। तो ये आपके पास इक्वेशन होगी x square minus eleven x plus eight equals to zero. तो ये भी क्या हो गया आपके पास एक द्विघात समीकरण हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है six part, x square plus three x plus one equals to x minus two का होल स्क्वायर। सो सबसे पहले इसको तो हमें कुछ सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी सॉल्व है। इस ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अब क्वेश्चन है ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus b square minus two a b. So a का स्क्वायर, ए आपके पास एक्स, एक्स का स्क्वायर, बी आपके पास टू, टू का square, again minus two into a, a की जगह पर एक्स और बी की जगह पर टू आपके पास आ गया। तो यहाँ से खोल लेते हैं हम लोग फॉर्मूला, एक्स स्क्वायर दो का स्क्वायर चार हो गया और दो दूनी चार और साथ में एक्स चार एक्स हो गया। सो x square x square दोनों साइड से कट गया। जब आप सॉल्व करेंगे तो इसमें एक्स स्क्वायर नहीं होगा, तो जब एक्स स्क्वायर ही नहीं है तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये अपने आप एक द्विघात समीकरण नहीं बनेगा। तो इसका मतलब ये द्विघात समीकरण नहीं है, not a quadratic equation. Seventh part देखते हैं, एक्स प्लस टू का whole cube, okay x plus two का whole cube equals to two x bracket में x square minus one. So सबसे पहले हमने फॉर्मूला यहाँ पर लिख दिया, ए प्लस बी का होल क्यूब क्या है, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. So a cube, a की जगह एक्स और बी की जगह पर two, so x cube plus two का क्यूब, आगे हम लोगों ने फॉर्मूले के हिसाब से यहाँ पर रख दिया है, three into a square, a square means x का स्क्वायर और बी की जगह पर two plus three into a, a की जगह पर एक्स और बी का स्क्वायर टू इक्वल्स टू में आपके पास ये जो ब्रैकेट थी इसको खोल लेते हैं हम लोग, टू एक्स ब्रैकेट में x square minus one. So इसे हम लोग नेक्स्ट में हम लोग खोलेंगे। चलिए यहाँ से देखते हैं सॉल्व फॉर्मूला, एक्स का क्यूब एक्स क्यूब हो गया, टू का क्यूब एट हो गया, और यहाँ से देखते हैं थ्री टू द सिक्स और साथ में x square six x square, यहाँ पर टू का स्क्वायर फोर, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे फोर थ्री द ट्वेल्व और साथ में एक्स आ गया इक्वल्स टू टू एक्स को जब एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स क्यूब और टू एक्स को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का टू एक्स आपके पास आ गया। सो अब क्या करते हैं, सारी रकम को उस तरफ लेके जाते हैं। तो इधर क्या होगा, two x cube minus two x, two x cube minus two x मैंने लिख दिया, बाकी रकम इधर लेके आते हैं, प्लस का x cube minus x cube हो गया, प्लस का six x square minus six x square हो गया, उसके बाद प्लस का ट्वेल्व एक्स इधर आके माइनस ट्वेल्व एक्स हो गया, प्लस का एट इधर आके माइनस एट है। जब आप सॉल्व करेंगे टू एक्स क्यूब में से एक एक्स क्यूब गया, एक्स क्यूब रह गया, माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, ये दोनों रकम एक्स की हैं, ट्वेल्व एंड टू फोर्टीन हो गया और minus eight equals to zero. अब यहाँ पर जो आ रहा है वो आ रही है पावर थ्री, जबकि हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन में पावर कितनी चाहिए होती है, जो घात है वो चाहिए होती है दो, तो इसका मतलब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है।
चलिए नेक्स्ट करते हैं eighth part. X cube minus four x square minus x minus one equals to x minus two का होल क्यूब। तो यहाँ पर होल क्यूब का फॉर्मूला हमें पता है, ए माइनस बी का whole cube, a cube minus b cube minus three a square b plus three a b square. So a cube x cube minus b cube two का cube minus three into a square x का square into b plus three into b a और बी का होल स्क्वायर। तो x cube minus four x square minus x plus one, ये हमने ऐसे ही लिखा है यहाँ पर। इधर देखते हैं, एक्स का क्यूब एक्स क्यूब हो गया, टू का क्यूब माइनस एट हो गया, इधर थ्री टू द सिक्स और साथ में x square three x square हो गया, टू का square four, four three the twelve, twelve into x twelve x हो गया। अब यहाँ से हमारे पास दोनों साइड से x cube x cube cancel हो गया, तो क्या बचा फोर एक्स स्क्वायर माइनस का और ये माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर। तो सिक्स एक्स स्क्वायर को इधर लेके आएंगे, प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस का एक्स था यहाँ पर मेरे पास, माइनस का एक्स था यहाँ पर और यहाँ पर था प्लस का ट्वेल्व एक्स, ये इधर आके माइनस का ट्वेल्व एक्स हो गया। इसके बाद यहाँ पर था प्लस का वन और इधर था मेरे पास माइनस का एट, तो ये इधर आके प्लस का एट हो गया। तो जब इसे सॉल्व करेंगे देखते हैं माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर और x square, six x square और माइनस फोर, तो छः में से चार गया, दो एक्स स्क्वायर रह गया, बारह और ये भी माइनस एक्स, तो बारह और एक तेरह हो गया और आठ और एक नौ हो गया। सो ये क्या है बन गया, एक द्विघात समीकरण बन गया, it is a quadratic equation. चलिए next question, represent the following situation in the form of quadratic equation. तो आपको क्या करना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म करनी है, बट क्वेश्चन में बुक में आपके पास सिर्फ इतना ही है, आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करनी है। लेकिन मैंने जो आपको सॉल्व किया है बेटा, उसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के बाद एक स्टेप और थोड़ा सा बढ़ा दिया, उसको सॉल्व करके दिखा दिया है। तो चलिए फर्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। The area of rectangular plot is 528 metre square, the length of a plot is one more than twice its breadth. तो सबसे इंपॉर्टेंट आपने पढ़ना है, जो लेंथ है, द लेंथ इज क्या है, one more than twice of its breadth. Twice means दुगना, उससे एक ज़्यादा, ठीक है। So find length and breadth of the plot. तो चलिए अब देखते हैं हिंदी में। एक आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 मीटर स्क्वायर है, यदि इसकी लंबाई चौड़ाई के दोगुने से एक मीटर अधिक है। अब जो लंबाई है चौड़ाई का दुगना, चौड़ाई का दुगना और उससे एक ज़्यादा है, तो भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो चलिए हम लोग सपोज कर लेते हैं, let breadth of the plot equals to x metre. अब जो लेंथ है वो क्या थी, one more than twice of its breadth. तो ब्रेथ का ट्वाइस क्या हो गया, एक्स का डबल हो गया टू एक्स, और one extra means plus add कर दिया वन। सो हमने हिंदी में लिखा माना भूखंड की चौड़ाई बराबर एक्स मीटर और लंबाई कितनी हो जाएगी, दुगने से एक ज़्यादा, तो चौड़ाई का दुगना एक्स को दो से गुना करेंगे, उसमें एक जोड़ देंगे, टू एक्स प्लस वन आ गया। अब देखते हैं फॉर्मूला, आयत का फॉर्मूला है लंबाई गुना चौड़ाई, area of the rectangle equals to length into breadth. तो एरिया हमें दिया 528, इसका मतलब अगर मैं लेंथ को और ब्रेथ को मल्टीप्लाई करता हूँ तो आंसर आना चाहिए 528 तो मैंने अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिखा, लेंथ लंबाई टू एक्स प्लस वन, चौड़ाई एक्स बराबर 528। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, टू एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स स्क्वायर, एक्स और जब वन से करेंगे तो x equals to five twenty eight. So ये प्लस का 528 है, इसको जब हम लोग इस साइड लेके आएँगे माइनस का 528 इक्वल्स टू जीरो आ गया। अब करना क्या है हमें, हमें करना है two into five twenty eight multiply करना है हमने यहाँ पर। अब इसके फैक्टर ऐसे करने हैं कि वो माइनस करने पर वन आ जाए। तो मैंने यहाँ पर टुकड़े किए, जब टुकड़े किए तो एक टू को इसको इंक्लूड करें, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, थर्टी टू, और यहाँ पर आखिरी में बचा थर्टी थ्री। तो मैंने देखा thirty two and thirty three factor बन गए। सो अब लिखना कैसे है देखते हैं। बड़ी रकम का निशान होना चाहिए प्लस और छोटी रकम का माइनस। सो मैंने लिखा टू एक्स स्क्वायर और फाइव ट्वेंटी एट को ऐसे लिख दिया। जो बीच वाला वन था उसको लिखा thirty three minus thirty two, thirty two को पहले लिख दिया, थर्टी थ्री को बाद में लिख दिया। आप आगे पीछे करके लिख सकते हैं। अब थर्टी टू को पहले क्यों लिखा है, ताकि टू में से थर्टी टू हम लोग कॉमन ले सकें। तो चलिए यहाँ से फर्स्ट दो रकम में से कॉमन लेना है, लास्ट दो रकम में से। फर्स्ट दो में से कॉमन लिया, टू एक्स कॉमन आ गया, तो क्या एक्स माइनस सिक्सटीन आ गया। ऐसे ही जब आप इसमें से कॉमन लोगे थर्टी थ्री तो एक्स माइनस सिक्सटीन आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, एक्स माइनस सिक्सटीन, ये देखिए यहाँ से एक्स माइनस सिक्सटीन दोनों में आ रहा है, मैंने एक बार लिख दिया, क्या बच गया two x plus thirty three, two x plus thirty three बराबर जीरो। सो ये मल्टीप्लाई ये बराबर जीरो, इसका मतलब दोनों में से एक रकम जीरो होगी, दोनों को हम लोग जीरो के बराबर रख देते हैं। सो यहाँ से एक्स की वैल्यू सिक्सटीन आ गई, यहाँ पे minus thirty three by two आ गई, तो इसको हम लोग निगलेक्ट कर देंगे, इसको छोड़ देंगे। अब क्वेश्चन ये है, इसको क्यों छोड़ देंगे? इसको इसलिए छोड़ देंगे क्योंकि जो हमारे पास लंबाई और चौड़ाई वो माइनस में नहीं हो सकती। सो देयरफॉर आयत की जो चौड़ाई है वो आ गई हमारे पास सोलह मीटर एक्स की वैल्यू, और जो लेंथ थी वो थी टू एक्स प्लस वन, तो दो गुना सोलह बत्तीस, बत्तीस और एक तैंतीस, तो इसकी जो लंबाई आ गई वो आपके पास आ गई तैंतीस मीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसका सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में हमें क्या बोलते हैं, the product of two consecutive positive integer is 306, we need to find the integer. तो क्या कहता है, दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक। अब क्वेश्चन ये है, ये जो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर है ये क्या होता है, क्रमागत धनात्मक पूर्णांक क्या होता है। तो इसके लिए एग्जांपल आप ले, ले सकते हैं one and two. Consecutive means जो एक के बाद एक आए। अब इसमें ऑड इवन की बात नहीं करें, ऑड इवन के लिए अलग वो बन जाएगा। तो अभी वन एंड टू की बात कर रहे हैं। ऐसे ही आपका seven and eight, nine and ten, thirteen and fourteen, कोई भी दो नंबर जो साथ साथ में आ रहे हैं उसको हम लोग बोलेंगे कॉन्जिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स, तो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक। तो अब जो साथ साथ वाले नंबर उसके लिए हम लोग क्या ले लेते हैं, सपोज कर लेते हैं फर्स्ट नंबर एक्स, तो सेकंड अब क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वन हो जाएगा। सो इसके एग्जांपल हम लोगों ने, मैंने आपको समझाने के लिए, जैसे वन एंड टू, वन को फ़र्स्ट नंबर हमने वन लिख दिया, अगर टू को लिखना है मैं वन प्लस टू लिख सकता हूँ। मीन्स अगर ये एक्स है तो अगला नंबर अपने आप एक्स प्लस वन हो जाएगा। ऐसे ही फाइव एंड सिक्स है, अगर एक फाइव है तो फाइव को सिक्स को हम लोग क्या लिख सकते हैं? फाइव प्लस वन, अगर ये एक्स हो जाएगा तो सेकंड नंबर अपने आप एक्स प्लस वन हो जाएगा। तो आपने याद रखना है, जब आपको पॉजिटिव इंटीजर्स दिया हो जिसमें ऑड और इवन की बात ना की हो तो आपने एक को एक्स लेना है, एक को एक्स प्लस वन लेना है। तो चलिए अब देखते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। क्वेश्चन में बोल रहा था the positive integer whose product is, product कितना है? 306। तो प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लाई, तो दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आना चाहिए आंसर? 306। तो first number into second number equals to 306। तो इसको अब हम क्या करते हैं, खोल लेते हैं। एक्स को जब x से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो गया, x को वन से मल्टीप्लाई करेंगे x हो गया, इक्वल्स टू 306 हो गया आपके पास। सो, इस 306 को इस तरफ लेके आएंगे तो माइनस थ्री हंड्रेड सिक्स हो गया। तो आपके पास इक्वेशन हो गई x square plus x minus three hundred six. अब थ्री हंड्रेड सिक्स के फैक्टर मैंने यहाँ पर कर लिए हैं, आप एक बार प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना बेटा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको फैक्टर करने खुद आने चाहिए। सो, मैंने जो फैक्टर बनाया वो बनाया 18 एंड 17। सो 18 एंड 17 माइनस करने पर वन आ जाएगा और जब मल्टीप्लाई करेंगे 306 आ जाएगा। सो, मैंने प्लस इसके फैक्टर लिखे x square plus eighteen x minus seventeen x minus three hundred six equals to zero. पहले फर्स्ट दो रकम में से कॉमन लेना है हम लोगों ने। सो, इन दोनों में से कॉमन लेने पर x कॉमन आया, x प्लस एटीन आ गया। इन दोनों में से आप माइनस सेवनटीन लिखोगे तो x प्लस एटीन आ जाएगा। अब जो x प्लस एटीन है वो हम लोगों ने कॉमन ले लिया एक बार, रह गया x माइनस सेवनटीन, मैंने x minus seventeen equals to zero. So क्या करेंगे, एक बार x प्लस एटीन को जीरो और एक बार x माइनस सेवनटीन को जीरो। यहाँ से प्लस को इधर लेके आएंगे, माइनस एटीन हो गया, इस सेवनटीन को इधर लेके आएंगे, प्लस का सेवनटीन हो गया। सो जो माइनस एटीन है इसको हम लोग निग्लेक्ट कर देंगे, छोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्वेश्चन था, क्वेश्चन था पॉजिटिव इंटीजर्स। तो अब जो माइनस एटीन है वो पॉजिटिव तो नहीं है, तो इसलिए हम लोगों ने इसको निग्लेक्ट कर दिया। तो अगर आपके पास फर्स्ट इंटीजर सेवनटीन है तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वन, तो सेवनटीन प्लस वन एटीन। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास, रोहन की माँ उससे 26 वर्ष बड़ी है, उनकी आयु का गुणनफल अब से तीन वर्ष पश्चात, मतलब तीन साल बाद की बात कर रहे हैं, 360 हो जाएगा। रोहन की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो चलिए इंग्लिश में एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं। Rohan's mother is 26 year older than him, the product of their ages from three years now will be 360, find Rohan's present age. So ये तो आपने वैसे भी आपको याद होना चाहिए कि जब आपने कोई भी एज वाला क्वेश्चन करना है आपको हमेशा प्रेजेंट एज माननी है। तो अभी हमने क्या मान लिया, मान लिया रोहन की present age equals to x years, और जो मदर की प्रेजेंट एज है वो क्या होगी, छब्बीस साल बड़ी, बड़ी मीन्स ऐड, तो जब उसकी जो एज हो जाएगी एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स हो जाएगी। अब बात करते हैं थ्री इयर्स लेटर, तीन साल बाद की बात करते हैं। तो जो रोहन अभी एक्स ईयर्स का था, अभी जो रोहन था वो एक्स ईयर्स का था, तीन साल बाद क्या हो जाएगा, उसमें तीन साल जुड़ जाएंगे। फॉर एग्जांपल आपकी जो एज है, सपोज कीजिए आपकी एज अभी फोर्टीन ईयर्स है, मैं आपको बोलूँ टू टू ईयर्स बाद आपकी एज क्या होगी, आप क्या करेंगे, आप में टू ईयर्स ऐड कर देंगे और फोर्टीन प्लस टू सिक्सटीन, तो आप दो साल के बाद सिक्सटीन ईयर्स हो जाएंगे, ठीक है। तो इसी तरह जब तीन साल बाद की बात कर रहे हैं तो हम लोग दोनों एज में क्या करेंगे, तीन साल ऐड कर देंगे। सो रोहन जो अभी एक्स ईयर्स का है वो तीन साल बाद हो जाएगा एक्स प्लस थ्री, और जो रोहन की मदर है वो अभी एक्स प्लस ट्वेंटी सिक्स है, तो तीन साल बाद x plus twenty six plus three, जब इसमें ऐड करेंगे तो एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। तो इसका मतलब जो रोहन की एज है वो अभी जो एज तीन साल बाद होगी वो होगी एक्स प्लस थ्री, और जो मदर की एज होगी वो होगी x plus twenty nine years. लिखना नहीं भूलना हमने। अब देखते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो इसमें ये बोल रहा था इनका जो प्रोडक्ट होगा वो होगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी। सो इनका प्रोडक्ट हम लोग देख लेते हैं तीन साल बाद वाला। रोहन की एज तीन साल बाद एक्स प्लस थ्री और मदर की age x plus twenty nine equals to three hundred sixty. अब खोल लेते हैं, एक्स को पहले दोनों रकम से मल्टीप्लाई करना है और थ्री को दोनों रकम से मल्टीप्लाई करना है। सो, जब एक्स को एक्स से करेंगे तो एक्स स्क्वायर, एक्स को ट्वेंटी नाइन से करेंगे ट्वेंटी नाइन एक्स आ गया, थ्री को एक्स से करेंगे थ्री एक्स और थ्री को ट्वेंटी नाइन से करेंगे eighty seven equals to three hundred sixty. इस थ्री सिक्सटी को इस तरफ लेके आएंगे तो अब देखते हैं twenty nine plus three thirty two हो गया, एटी सेवन और इधर माइनस, तो इसको जब माइनस करेंगे आप टू सेवेंटी थ्री हो गया। अब क्या करना है आपको टू सेवेंटी थ्री के फैक्टर बनाने हैं, मैंने ये रफ में कर लिया आपके लिए। टू सेवेंटी थ्री के फैक्टर हमने देखा, ये आ गया thirty nine minus seven, thirty two आने के लिए, तो थर्टी टू को मैंने थर्टी नाइन और सेवन लिख दिया। X square plus thirty nine x minus seven x minus two seventy three equals to zero. So अब क्या करना है, कॉमन लेना है पहले इन दोनों रकम में से और लास्ट के दो रकम में से। इन दोनों में से कॉमन आएगा एक्स, तो एक्स प्लस थर्टी नाइन हो गया। इन दोनों में से कॉमन आएगा minus seven, so x plus thirty nine हो गया। So x plus thirty nine एक बार आ गया और एक्स माइनस सेवन एक बार आ गया, इक्वल्स टू जीरो। अब क्या करना है हम लोगों को, एक बार थर्टी नाइन को ले लेना है और एक बार एक्स माइनस सेवन को ले। थर्टी नाइन को इधर लेके आएंगे, माइनस आएगा तो माइनस वाली रकम को हम लोग निगलेक्ट कर देंगे क्योंकि किसी की एज माइनस में नहीं हो सकती। सो एक्स को जब सेवन को इधर लेके आएंगे प्लस सेवन, सो रोहन की जो प्रेजेंट एज है, जो वर्तमान आयु है वो आ गई सात वर्ष, और जो मदर की प्रेजेंट एज है वो आएगी x plus twenty nine, mean seven plus twenty nine thirty six.